अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel it's all about life with Nick. कैसे हैं आप सब लोग? अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe my channel and press the bell icon. आज हम बना रहे हैं स्नोफॉल डेजर्ट। उसके लिए हमें चाहिए रफ़ान का मैंगो कस्टर्ड, थ्री एग्स और जो है वो यहाँ आपने मैंगो फ्लेवर ही लेना है, ठीक है, क्योंकि ये प्योर येलो कलर आता है। इसके अलावा शुगर आप अपने टेस्ट के मुताबिक लेंगे, अगर आपने ज़्यादा मीठा खाना है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। यहाँ जो है वो हमने सबसे पहले एग वाइट और एग योक को अलग अलग सेपरेट कर लेना है, यानी सफ़ेदी और जर्दी को अलग अलग कर लेना है। अब जो एग वाइट है यानी जो सफ़ेदियाँ हैं तीन अंडे की, हमने इसको इतनी अच्छी तरीके से बीट करना है तकरीबन सात से दस मिनट तक कि ये अच्छा फ्लफ़ी सा जो है वो एक मिक्सचर बन जाए। आप यहाँ देखें कि मैं इसको इतना बीट कर रही हूँ कि ये बिल्कुल फोम टाइप बन चुका है और ये जब इतना आपको ये झाग इतना हो जाए कि ये बिल्कुल ना हिले तो आपने क्या करना है कि दूध गर्म पे रखना है। बिल्कुल हल्की आंच पे जब वो गर्म हो जाए तो आपने उसके अंदर जैसे पकोड़े डालते हैं ना, इस तरीके से पकौड़ों की तरह से फ्राई कर लेना है, ठीक है। मिसाल देना लाजमी थी वरना समझ में नहीं आता आप लोगों को। तो जो है दोनों साइड से आपने अलट पलट करके जो है वो ये फ्राई कर लेने। <laughs> फ्राई समझ में आ रहा है मुझे, कोई और वर्डिंग अभी समझ में नहीं आ रही। और ये इस तरीके से आप लोगों ने जैसे पकोड़े तलते हैं ना, सेम भाई वही प्रोसीजर आप लोगों ने फॉलो कर लेना है और इनको इस तरीके से तल के निकाल देना है। एक एक मिनट में ये जो है वो हो जाएंगे हमारे। फिर रेस्ट ऑफ the milk जो हमारा बचा हुआ दूध है उसमें हम डालेंगे चीनी, और चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल के अच्छी तरीके से इसको जो है वो चीनी को पका लें। फिर हमने क्या करना है कि एक प्याली जो दूध है वो हमने अलग सेपरेट कर लिया था, उसमें हम जो है वो दो से तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे कि अपने जो हम दूध पका रहे थे उसमें ये पूरा कस्टर्ड पाउडर जो मिक्स हुआ हुआ है वो डाल देंगे और साथ साथ चमचा चलाते रहेंगे ताकि कोई लम्स ना बने, वरना गुठलियाँ बन जाएंगी तो फिर अच्छा नहीं लगेगा कस्टर्ड, जहाँ वो खाने में आएंगी तो बुरी लगेंगी। फिर जो तीन जर्दियाँ हमारी बची थी यानी एग योक, हमने उनको भी अच्छी तरीके से बीट करना है और ये भी मिक्स कर देनी है अपने कस्टर्ड में। इससे क्या होगा, एक तो थिकनेस आ जाएगी और हमारी कोई चीज़ जो है वो बेकार नहीं जाएगी, वरना हमने सफ़ेदियाँ तो यूज़ कर ली थी लेकिन जर्दी हमारी फिर फजूल ज़ाया जाती। तो यहाँ हमने जो है वो इसको इसी में मिक्सचर में ऐड कर लिया अपने कस्टर्ड में। और यहाँ जो है वो शाम हो चुकी थी, मैंने कस्टर्ड जो है वो रेडी कर लिया था। आप देखें पका पका के आ, इतना थिक हो जाएगी कि जो है वो आराम से जब आप इसे फ्रीज़र में रखें तो जो है ये थिक सा एक पेस्ट बन जाए। आप यहाँ देखें कि अब मैंने इसको सर्विंग डिश में रख लिया है, ऊपर से ये स्नो बॉल्स डाल दिए और ये हमारा यमी सा जो डेजर्ट है वो आप यहाँ चेक करें कि कितना खूबसूरत वाइट और येलो कलर का लग रहा है। और आप इसको अब जो है वो फ्रिज में रख दें और ठंडा होने दें। हमारा यमी सा डेजर्ट तैयार है। I hope you like this video.